नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हमारे हिंदू शास्त्र में बहुत से ऐसे पर्व आते हैं जिन्हें बहुत ही रीति रिवाज से मनाया जाता है। उनमें से एक पर्व है मकर संक्रांति का। दोस्तों, मकर संक्रांति का पर्व 14 और 15 तारीख को मनाया जाता है पूरे भारतवर्ष में। इस त्योहार को किसी न किसी रूप में भारतवर्ष में मनाया ही जाता है। दोस्तों, तमिलनाडु में इसे पोंगल के रूप में मनाया जाता है, जबकि कर्नाटक, केरल केरल और आंध्र प्रदेश में केवल संक्रांति के नाम से इसे जाना जाता है। दोस्तों, पौष मास में जब सूर्य मकर राशि पर आता है तो इस पर्व को मनाया जाता है। दोस्तों, इस वर्ष यह पर्व 15 जनवरी को मनाया जाएगा। ऐसा क्यों है दोस्तों, चलिए आइए जानते हैं। दोस्तों, 14 जनवरी को सायकाल सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर सूर्य धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करेंगे, इसलिए इस पर्व को 15 जनवरी को पुण्य काल इसका माना जाएगा। अर्थात जो भी दान, पुण्य, तप, जप जो भी है वह 15 जनवरी को यदि आप करेंगे तो आपके जीवन के लिए वह बहुत अधिक फलदायक रहेगा। इस दिन किया गया दान 100 फल गुना हमें फलों की प्राप्ति करवाता है। दोस्तों, इस दिन गंगा में स्नान करने का भी बहुत अधिक महत्व होता है। किसी भी पवित्र नदी में यदि आप स्नान करते हैं, दान करते हैं और पितरों के लिए तर्पण करते हैं तो आपके द्वारा किया गया दान आपको 100 गुना फलों की प्राप्ति करवाता है। दोस्तों, भगवान जब सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण में आते हैं और इसके साथ ही मांगलिक कार्यों की शुरुआत भी हो जाती है। दोस्तों, चंद्रमा के अनुसार कर्क, सिंह, तुला, धनु, कुंभ, मीन राशि वालों के लिए बहुत ही शुभदायक रहेगा दोस्तों यह उत्तरायण की स्थिति दोस्तों। और उसके अलावा मेष, वृषभ, मिथुन, कन्या, वृश्चिक, मकर राशि वाले जातकों के लिए संक्रांति के दिन किया गया दान उनके जो भी अशुभ परिणाम दिलाने की जो प्राप्ति होगी उनमें वह कमी करवाएगा दोस्तों। इसलिए इन जातकों को तो विशेषकर दान, पुण्य इत्यादि करना ही चाहिए दोस्तों, ताकि उन्हें अशुभ फलों की प्राप्ति ना हो। नमस्कार। इस दिन यदि आप शुद्ध घी, कंबल और तिल से बनी कोई भी वस्तुओं का दान करते हैं, गुड़ का दान करते हैं और गरीबों को अपने सामर्थ्य के अनुसार कपड़ों का दान करते हैं, खाद्य पदार्थ यदि दान करते हैं तो उसका विशेष फल आपको प्राप्त होता है दोस्तों। ये दान और पुण्य काल की तिथि इस बार 15 जनवरी को मनाई जाएगी दोस्तों। तो इस चीज का आप विशेषकर दान ध्यान रखें दोस्तों। मकर संक्रांति के अवसर पर गंगा स्नान एवं गंगा तट पर दान को अत्यंत शुभकारी माना जाता है दोस्तों। इस पर्व पर तीर्थराज प्रयाग एवं गंगा सागर में स्नान को महा स्नान की संज्ञा भी दी गई है दोस्तों। इस दिन से ही महाकुंभ का आयोजन भी प्रारंभ हो जाएगा दोस्तों।
अब इस दिन से रातें छोटी और दिन बड़े क्यों होते हैं, चलिए आइए जानते हैं दोस्तों। भारत देश उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। मकर संक्रांति से पहले सूर्य दक्षिणी गोलार्ध में होता है, अर्थात भारत से दूर होता है। इसी कारण यहाँ रातें बड़ी व दिन छोटे होते हैं दोस्तों, अर्थात सर्दी का मौसम होता है। लेकिन मकर संक्रांति से सूर्य उत्तरी गोलार्ध की ओर आना प्रारंभ हो जाता है। इस दिन से रातें छोटी व दिन बड़े होने लगते हैं तथा गर्मी का मौसम प्रारंभ हो जाता है। इसलिए इस दिन से विशेषकर महत्व मकर संक्रांति से दिया जाता है, क्योंकि सूर्य अपनी स्थिति को बदलता है, उत्तरायण की स्थिति में आया आता है दोस्तों। शास्त्रों के अनुसार दक्षिणायन को देवताओं की रात्रि अर्थात नकारात्मक का प्रतीक माना जाता है और उत्तरायण को देवता का दिन अर्थात सकारात्मक का प्रतीक माना जाता है दोस्तों। इसीलिए इस दिन के बाद से ही मांगलिक कार्यों का प्रारंभ हो जाता है दोस्तों। इसलिए इस दिन जप, तप, दान, स्नान, श्राद्ध, तर्पण आदि धार्मिक क्रियाओं का विशेषकर महत्व होता है दोस्तों। इसी धारणा के कारण इस दिन किया गया दान सौ गुना बढ़कर आपको पुण्य की प्राप्ति करवाता है दोस्तों। मकर संक्रांति के पीछे पौराणिक कथाएं क्या है, इसका क्यों विशेषकर महत्व है, चलिए आइए जानते हैं दोस्तों। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि इस दिन भगवान भास्कर अपने पुत्र शनि से मिलने स्वयं उसके घर जाते हैं। चूंकि शनिदेव मकर राशि के स्वामी हैं, अतः इस दिन को मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है दोस्तों। इसके अलावा इसी दिन भीष्म पितामह ने अपने देह को त्यागा था दोस्तों, इसलिए भी इस दिन का विशेष महत्व होता है दोस्तों। इसके अलावा मकर संक्रांति के दिन ही गंगा जी भागीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि श्री के आश्रम से होकर सागर जी में जा मिली थी, इसलिए मकर संक्रांति मनाने की परंपरा सदियों से चली आ रही है दोस्तों। इस दिन तिल गुड़ के सेवन के साथ जनेऊ का धारण भी किया जाता है दोस्तों। सूर्य संक्रांति में मकर संक्रांति का पर्व ब्रह्मा, विष्णु, महेश, गणेश आदि शक्ति और सूर्य की आराधना एवं उपासना का पावन व्रत है, जो तन मन आत्मा को शक्ति प्रदान करता है दोस्तों। संत महर्षियों के अनुसार इसके प्रभाव से प्राणी की आत्मा शुद्ध होती है, संकल्प शक्ति बढ़ती है, ज्ञान तंतु विकसित होते हैं। मकर संक्रांति इसी चेतना को विकसित करने वाला पर्व होता है दोस्तों। विष्णु धर्म सूत्र में कहा गया है कि पितरों की आत्मा की शांति के लिए स्वयं स्वास्थ्य वर्धन तथा सर्व कल्याण के लिए तिल के छह प्रयोग पुण्यदायक और फलदायक माना जाता है दोस्तों। तिल जल में स्नान करना, यानी कि जल में थोड़ा सा तिल डालकर यदि आप स्नान करते हैं तो वह विशेष फलकारी होता है दोस्तों।
इस दिन यदि आप गंगा स्नान नहीं कर सकते हैं, किसी भी पवित्र नदी में जाकर यदि स्नान नहीं कर सकते हैं तो घर पर ही जल में थोड़े से तिल डालकर यदि स्नान करेंगे तो उससे भी आपको पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। इस दिन तिल का दान करना चाहिए, तिल से बना भोजन करना चाहिए, तिल में जल में तिल डालकर अर्पण करना चाहिए, तिल से आहुति देनी चाहिए दोस्तों। इससे पितरों को भी शांति मिलती है और हमारे द्वारा किया गया दान से पुण्य फलों की प्राप्ति हमें भी होती है दोस्तों। अब हम जानते हैं कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से मकर संक्रांति का दिन क्यों महत्व करता है हमारे जीवन में दोस्तों। मकर संक्रांति के समय नदियों में वाष्पन क्रिया होती है, वह बहुत अधिक हो जाती है, जिससे तमाम तरह के रोग भी दूर होते हैं। इसलिए इस दिन नदियों में स्नान करने का विशेष महत्व मनाया जाता है दोस्तों। मकर संक्रांति के समय उत्तर भारत में ठंड का मौसम रहता है। इस समय तिल गुड़ का सेवन सेहत के लिए बहुत अधिक लाभदायक रहता है। यह चिकित्सा विज्ञान में भी कहते हैं कि दोस्तों इससे शरीर को ऊर्जा मिलती है। यह ऊर्जा सर्दी में शरीर की रक्षा भी करती है दोस्तों। और इस दिन खिचड़ी का सेवन करना भी वैज्ञानिक कारण है दोस्तों। खिचड़ी में पाचन को दुरुस्त करने की शक्ति होती है, इसलिए खिचड़ी के सेवन का महत्व अधिक बढ़ जाता है दोस्तों सर्दियों में। दोस्तों शास्त्रों के अनुसार प्रकाश में अपना शरीर छोड़ने वाला व्यक्ति पुनः जन्म नहीं लेता है, जबकि अंधकार में मृत्यु प्राप्त होने वाला व्यक्ति पुनः जन्म लेता है। यह प्रकाश व अंधकार से तात्पर्य क्रमशः सूर्य की उत्तरायण और दक्षिणायन स्थिति में है दोस्तों। संभवतः सूर्य के उत्तरायण के इस महत्व के कारण ही इस मकर संक्रांति को बहुत अधिक महत्व हमारे हिंदू शास्त्र में दिया जाता है दोस्तों। वैज्ञानिक भी इस दृष्टिकोण को बहुत अधिक अच्छे से समझते हैं। मकर संक्रांति के दिन यदि आप जो भी अपनी इच्छा अनुसार दान करेंगे उसका विशेष फल होता है। और इस दिन आप सूर्य की उपासना करना ना भूले दोस्तों। और सूर्य का बीज मंत्र होता है ओम घृणी सूर्याय नमः। यदि इसका जाप यदि आप 108 बार इस दिन करेंगे तो उसका 100 गुना फलों की प्राप्ति इस दिन आपको होगी दोस्तों। इसलिए इस दिन आप दान पुण्य इत्यादि करें, गंगा तट पर स्नान करें। यदि आप गंगा तट पर स्नान नहीं कर सकते हैं तो घर में ही जल में तिल डालकर स्नान करें और सूर्य के बीज मंत्रों का जाप करें। यदि आपने यह उपाय करा तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आपके जीवन में यदि कोई भी कठिनाई होगी तो इस दिन विशेष पूजा अर्चना से ही उससे आपको लाभ की प्राप्ति होगी दोस्तों। यह पर्व आपके जीवन के लिए बहुत ही मंगलकारी हो, इसी आशा के साथ आपसे मैं विदा लेती हूँ दोस्तों। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और कमेंट्स के द्वारा प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो किस तरीके का लगा, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूँ दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.